Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन, आपकी एसएसटी एजुकेटर, आज के सेशन में लेके आई हूं आप सभी के लिए Class 9th की सामाजिक विज्ञान में economics यानी कि अर्थशास्त्र में चैप्टर नंबर 3, जिसका नाम है निर्धनता एक चुनौती। और आज हम जानने वाले हैं इसका अगला टॉपिक जिसका नाम है निर्धनता रोधी उपाय, यानी कि निर्धनता को, गरीबी को खत्म करने के कौन-कौन से उपाय करे जा सकते हैं। सारे उपायों को डिटेल में जानेंगे और निर्धनता, गरीबी को कम करने के लिए सरकार ने क्या-क्या प्रयास करे हैं या गैर सरकारी रूप से क्या-क्या प्रयास किए जा सकते हैं, इन सब बातों के बारे में आज के सेशन में हम जानने वाले हैं। तो आज का ये सेशन शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज़्यादा से ज़्यादा आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास 6 से लेके क्लास 12 तक के सारे courses free of cost, high quality education के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ। जी हाँ, हम आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेस हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में प्रोवाइड कराते हैं। cbse बोर्ड के साथ साथ mb board, UP board, bihar board, Delhi board, Rajasthan board के सिलेबस को भी कंप्लीट कराया जाता है और सारे कोर्सेस आपको NCERT से ही पढ़ाए जाते हैं। काफ़ी सारे स्पेशल कोर्सेस हैं हमारे पास, जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। और इतने सारे कोर्सेस आपको एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराए जाते हैं। जी हाँ, अगर आपको ई बुक्स री नोट्स की भी आवश्यकता है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी गई है, वहां जाइए, उस पर क्लिक कीजिए और सारी जानकारी प्राप्त कर लीजिए। चलिए तो शुरू करते हैं आज का ये सेशन आपके लाइक और शेयर के साथ। <clears throat> निर्धनता निरोधी उपाय यानी कि एंटी पॉवर्टी मेजर्स क्या-क्या हो सकते हैं, ऐसे कौन-कौन से काम हो सकते हैं जिससे निर्धनता को कम किया जा सकता है या गरीबी को कम किया जा सकता है। उन्मूलन का मतलब होता है कम करना, उन्मूलन का मतलब क्या होता है? कम करना। ठीक, तो पहली बात हम क्या जानेंगे, पहला उपाय होगा कि प्राकृतिक संसाधनों का सही तरीके से उपयोग होना चाहिए, जनसंख्या को काबू में करना होगा, जनसंख्या पर नियंत्रण लगाना होगा, कृषि उत्पादन में वृद्धि करनी होगी, देश का औद्योगिकीकरण यानी कि देश में औद्योगिकीकरण को बढ़ावा देना होगा, नए-नए उद्योग धंधे विकसित करने होंगे, पूंजी की व्यवस्था करनी होगी, यातायात के साधनों का विकास करना होगा, आय तथा धन का समान वितरण करना होगा। ये सारे काम करने होंगे जिससे गरीबी को कम किया जा सकता है। इसके अलावा और भी उपाय हैं, जैसे कि जनता को ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार के अधिक अवसर उपलब्ध करवाओ, लघु और कुटीर उद्योगों का विकास करवाओ और निवेश में वृद्धि यानी कि इन्वेस्टमेंट को बढ़वाओ, ताकि जिससे रोजगार के नए-नए रास्ते खुल सकें। चलिए तो अब इन सबको जानते हैं डिटेल में।
<coughs> गरीबी उन्मूलन के उपाय, यानी कि गरीबी को कम करने के उपाय। तो हमने ये देखा है कि हमारी जो जनसंख्या है, हमारे भारत देश की जो जनसंख्या है, उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा गरीबी के अंतर्गत ही जी रहा है। यानी कि हमारे भारत देश में अमीरों की संख्या बहुत कम है, लेकिन गरीबों की संख्या बहुत ज़्यादा है। ठीक है, और ग्रामीण तथा शहरी दोनों क्षेत्रों में गरीबी दिखाई देती है। ऐसा नहीं कि सिर्फ ग्रामीण भारत में दिखाई दे रही हो या शहरी भारत में, हर जगह हमें गरीबी अलग-अलग रूपों में दिखाई देती है। और गरीबी आज भी हमारे देश की एक बहुत बड़ी समस्या बनी हुई है। उसके उपाय हैं कुछ इस प्रकार से। पहला उपाय क्या है? पहला ये है कि प्राकृतिक संसाधनों का समुचित उपयोग किया जाए। जो हमारे <clears throat> प्राकृतिक साधन है, हमारे देश में जितने भी प्राकृतिक संसाधन या रिसोर्सेज हैं, उनको हर तरीके से यूजेबल बनाया जाए। उनको हम हर तरीके से यूजेबल बनाएंगे तो लोगों को रोजगार मिलेगा। तो कहा जाता है, अब बहुत अच्छी लाइन आई है भाई साहब, इस लाइन की तरफ ध्यान देना। एक बात कही जाती है कि भारत एक धनी देश है। ध्यान से सुनिएगा, भारत एक धनी देश है लेकिन भारतीय गरीब हैं। भारत जब एक धनी देश है तो भारतीय गरीब कैसे हो सकते हैं? इसका मतलब यह है कि हमारे भारत देश में प्राकृतिक संसाधनों की कोई कमी नहीं है, लेकिन उनका उपयोग नहीं हो पा रहा, इसीलिए भारतीय गरीब हैं, क्योंकि उनको रोजगार उपलब्ध नहीं हो पाता। ठीक है, तो इस बात का क्या मतलब है कि भारत एक धनी देश है लेकिन भारतीय गरीब हैं? इसका अर्थ है कि भारत में प्राकृतिक संसाधनों की प्रचुरता है, भारत में प्राकृतिक संसाधन बहुत ज़्यादा हैं, किंतु यहाँ के निवासी गरीबी का जीवन व्यतीत करते हैं। तो गरीबी दूर करने के लिए क्या करना होगा? गरीबी दूर करने के लिए देश के प्राकृतिक एवं मानवीय संसाधनों का समुचित उपयोग करना होगा। ठीक है, यानी कि जब मानव संसाधन और प्राकृतिक संसाधन दोनों का सही तरीके से उपयोग होगा तो गरीबी दूर हो सकती है। ऑल राइट, फिर क्या है? जनसंख्या पर नियंत्रण। जनसंख्या पर नियंत्रण कैसे लगाया जा सकता है? तो देश की जनसंख्या पर प्रभावी नियंत्रण करके ही गरीबी की समस्या पर काबू पाया जा सकता है। गरीबी को कैसे काबू में पा सकते हैं? देश की जनसंख्या को कंट्रोल में करके रखना होगा, जिससे हम गरीबी की हर समस्या को नियंत्रण में रख सकते हैं। फिर शिक्षा के प्रचार तथा परिवार नियोजन के लाभ की जानकारी देते हुए, ठीक है, लोगों को शिक्षित करो, लोग शिक्षित होंगे, जागरूक होंगे, और परिवार नियोजन का किस तरीके से लाभ होता है कि हमारे परिवार में संख्या कम हो, इनका लाभ बताना होगा। इस तरीके से जनसंख्या पर हम काबू पा सकते हैं। फिर फिर बात आती है किसकी, कृषि उत्पादन में वृद्धि। अब हमारे भारत देश की जनसंख्या लगभग सड़सठ प्रतिशत जनसंख्या यानी कि दो तिहाई भाग कृषि में लगा हुआ है, ठीक है। और कृषि क्षेत्र में उतनी पैदावार हो नहीं रही, उतना उत्पादन हो नहीं रहा, जिससे लोगों को इनकम नहीं हो रही। तो कृषि को आधुनिक बनाकर उत्तम खाद, बीज एवं उर्वरकों का प्रयोग तथा आधुनिक उपकरणों का उपयोग करते हुए कृषि उत्पादन में वृद्धि की जा सकती है और कृषि का तीव्र विकास किया जा सकता है। यानी कि कृषि में आधुनिक उपकरणों का प्रयोग किया जाए, आधुनिक बीजों, कीटनाशकों का प्रयोग किया जाए, जिससे कृषि में वृद्धि की जा सकती है और लोगों को रोजगार प्राप्त होगा, पैदावार ज्यादा होगी, इनकम ज्यादा होगी, गरीबी दूर होगी, ठीक। फिर फिर है देश का औद्योगिकीकरण, यानी कि देश में उद्योग धंधों को ज़्यादा विकसित किया जाए। अब हमारे भारत देश की दो तिहाई जनसंख्या कृषि क्षेत्र में लगी हुई है, क्योंकि दूसरा काम करने को बहुत ही कम है, उद्योग धंधे उतने हैं ही नहीं, तो जनसंख्या उद्योगों की तरफ काम करने के लिए बढ़ ही नहीं पाती। अब देश में उद्योग धंधे खोले जाएंगे तो जनता काम उद्योगों में करेगी, ठीक है। तो गरीबी की समस्या के समाधान के लिए देश का औद्योगिकीकरण भी अनिवार्य है। इससे कृषि से जनसंख्या का बोझ कम होगा और क्या होगा, लोगों को रोजगार के ज़्यादा अवसर उपलब्ध होंगे और उनकी प्रति व्यक्ति आय भी जो है दिन ब दिन बढ़ती जाएगी, प्रति व्यक्ति आय में भी वृद्धि होगी। फिर क्या होगा, फिर पूंजी की व्यवस्था। पूंजी की व्यवस्था, क्योंकि पूंजी की कमी है। पूंजी की कमी क्यों है? क्योंकि लोगों की इनकम इतनी नहीं, इनकम ज़्यादा नहीं तो उनकी बचत नहीं हो पाती। भाई पूंजी कैसे बनती है? लोग जब थोड़ा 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 पैसा जमा करते जाते हैं तो उनके पास एक बड़ा अमाउंट जमा हो जाता है, उसे ही तो पूंजी यानी कि कैपिटल कहा जाता है। अब जब लोगों के पास उतनी इनकम है ही नहीं तो बचत कैसे करेंगे, ठीक। तो चूंकि कृषि एवं उद्योगों के विकास के लिए क्या आवश्यक है, पर्याप्त पूंजी आवश्यक है। भारत में बचत एवं पूंजी निर्माण की दर बहुत कम है, बचत कम है तो पूंजी नहीं बन पाती। तो पूंजी की समुचित व्यवस्था करने के लिए देश में पूंजी को भी आकृष्ट करना होगा, तभी आप कृषि और उद्योगों का विकास कर सकते हो, ठीक है। फिर यातायात के साधनों का विकास। यातायात के साधनों का विकास कैसे किया जा सकता है? यातायात के साधनों के विकास के द्वारा देश में विकास को बढ़ाया जा सकता है। यातायात के माध्यम से आर्थिक क्रियाओं का विस्तार होता है, यानी कि इंपोर्ट और एक्सपोर्ट ज़्यादा होता है और जल्दी होता है, जिससे लोगों को ज़्यादा काम मिलता है, ठीक है। फिर अगली बात आती है आय तथा धन का समान वितरण।
आय तथा धन के समान वितरण की बात करें कि इसमें हमने क्या पढ़ा था, जब इसके कारण पढ़े थे तो ये जाना था कि देश में अमीर और गरीब के बीच की खाई बहुत बड़ी है और अमीर और गरीबों में पर्याप्त पैसा बराबरी से नहीं है। देश में इतनी सी जनसंख्या अमीर है और इतना ज़्यादा पैसा उनके पास है, और देश में गरीबी जनसंख्या इतनी ज़्यादा है और इतना सा पैसा उनके पास है। तो क्या है, आय में विषमता है कि नहीं, तो इसको दूर करना होगा। तो देश में आय तथा धन का समान वितरण करने की आवश्यकता है। धनी लोगों पर प्रगतिशील कर लगाने की जरूरत, उन पर टैक्स लगाओ, उनसे पैसा निकलवाओ, ठीक है। और उनकी आय पर सीमा निर्धारण होनी चाहिए कि आपकी इनकम इतने से ज्यादा नहीं हो सकती, ठीक है। और प्रगतिशील कर का अर्थ है आय बढ़ने के साथ कर की दरों में वृद्धि होना। प्रगतिशील कर का यहाँ पर क्या मतलब है कि जैसे जैसे किसी व्यक्ति की आय बढ़ती जाती है, जैसे जैसे किसी व्यक्ति की आय बढ़ती जाती है उसकी कर की दर बढ़नी चाहिए, ठीक है। पहले व्यक्ति जो है मान लो 10 लाख कमाता था तो उस पर जितना टैक्स लगता था, फिर बाद में वो 20 लाख कमाने लगा तो उसका जस्ट डबल टैक्स लगना चाहिए, ठीक है। तो जैसे जैसे इनकम बढ़ती है वैसे वैसे टैक्स बढ़ना चाहिए। फिर निर्धन वर्ग के लोगों की शिक्षा तथा स्वास्थ्य की व्यवस्था के लिए धनी वर्ग के लोगों से साधन जुटाने की आवश्यकता है। जो गरीब व्यक्ति हैं खुद की शिक्षा और स्वास्थ्य के लिए पैसा नहीं जुटा पाते, तो जो अमीर वर्ग है उनको उनकी हेल्प करनी चाहिए, ठीक। फिर इन सुविधाओं के विकास द्वारा उनकी आय में बढ़ोतरी होगी और गरीबी दूर करने के अवसर मिलेंगे। ऑलराइट, क्लियर है? चलिए चलते हैं आगे। चलिए आठवां उपाय क्या है इसका, रोजगार के अधिक अवसर। रोजगार के ज्यादा से ज्यादा लोगों को आप अवसर उपलब्ध करवाओ, लोगों को ज्यादा रोजगार मिलेगा, रोजगार मिलेगा, इनकम होगी, इनकम होगी, गरीबी दूर होगी, सिंपल सी बात है। तो सरकार को छोटे तथा घरेलू उद्योगों को प्रोत्साहित करना चाहिए। रोजगार में वृद्धि के लिए अधिक सार्वजनिक कार्य प्रोत्साहित करने की जरूरत है। ये बात हो गई। फिर क्या है, लघु एवं कुटीर उद्योगों का विकास किया जाना चाहिए। जो छोटे-छोटे उद्योग हैं उनका विकास किया जाना चाहिए, ठीक है। तो देश में मौजूद लघु एवं कुटीर उद्योगों को हमें बढ़ावा देना होगा। इससे क्या होगा, इससे ग्रामीण क्षेत्र के जो लोग हैं उनको ज्यादा रोजगार मिलेगा, उनकी इनकम ज्यादा से ज्यादा बढ़ेगी। क्योंकि ग्रामीण क्षेत्र में रोजगार का साधन क्या होता है, ग्रामीण क्षेत्र में रोजगार का साधन होता है कृषि। अब अकेला कृषि क्षेत्र क्या सभी लोगों की जो है रोजगार की पूर्ति कर सकता है, सबको अमीर बना सकता है, सबकी गरीबी दूर कर सकता है? नहीं ना। तो ग्रामीण क्षेत्रों में क्या किया जाए, लघु एवं कुटीर उद्योगों को बढ़ावा दिया जाना चाहिए। इससे ग्रामीण क्षेत्र के लोगों की इनकम बढ़ेगी और यह गरीबी को कम करने में मदद भी करेगी। ठीक है, फिर निवेश में वृद्धि करी जाए, इन्वेस्टमेंट को बढ़ाओ, हमारे देश में इन्वेस्टमेंट को बढ़ाया जाए। इन्वेस्टमेंट को बढ़ाने से क्या मतलब है, यानी कि जो आय के साधन है, जहां से आय प्राप्त की जा सकती है, जहां से ज़्यादा से ज़्यादा पैसा मिल सकता है, इनकम प्राप्त हो सकती है, वो वहाँ इन्वेस्टमेंट करो। जैसे कि भारत के कुछ राज्य हैं जहाँ पर गरीबी बहुत ज़्यादा है, जैसे बिहार, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, ये सब बहुत पिछड़े हुए राज्य हैं। यहाँ पर इंडस्ट्रीज आपको कम मिलेंगे, उद्योग धंधे आपको कम मिलेंगे, जिसके कारण गरीबी है। तो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना होगा। तो इन राज्यों में गरीब लोगों की संख्या बहुत ज़्यादा है, बिहार, उड़ीसा और मध्य प्रदेश में। तो क्या करना होगा, गरीबी को दूर करने के लिए इन राज्यों में अत्यधिक निवेश यानी कि इन्वेस्टमेंट की आवश्यकता है। ठीक बात, चलिए तो ये हो गए दस काम यानी दस सरकारी प्रयास गरीबी को दूर करने के लिए। अब क्या है, सॉरी हाँ ये है मतलब गरीबी को दूर करने के कुछ उपाय हैं। अब हम जानेंगे सरकारी और गैर सरकारी प्रयासों को कि सरकारी आ, सरकार की तरफ से कौन-कौन से प्रयास करे जा सकते हैं गरीबी को दूर करने के लिए और गैर सरकारी प्रयास कौन-कौन से करे जा सकते हैं। तो पहला तो ये है सरकारी प्रयास हैं, जैसे कि राष्ट्रीय काम के बदले अनाज कार्यक्रम, राज्य रोजगार गारंटी कोष, न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम, समेकित ग्रामीण विकास कार्यक्रम, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, जवाहर रोजगार योजना, प्रधानमंत्री रोजगार योजना और, और कौन-कौन से हैं, और हैं आपके प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना, स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना। अब इनको हम एक एक करके डिटेल में जान लेते हैं। तो पहला क्या है, पहला है सॉरी आ, इनको हम डिटेल में जानेंगे, उसके पहले गैर सरकारी प्रयासों की तरफ भी हम देख लें। तो गैर सरकारी प्रयासों में है स्वरोजगार, सामूहिक खेती, सामुदायिक विकास कार्यक्रम, स्वयं सहायता समूह यानी कि सेल्फ हेल्प ग्रुप SHG। अब इनको हम डिटेल में जानते हैं। तो सबसे पहले हमारे देश की गवर्नमेंट ने, सरकार ने कौन-कौन से प्रयास करे हैं, सरकारी प्रयासों के बारे में चर्चा करते हैं। पहला है राष्ट्रीय काम के बदले अनाज कार्यक्रम। राष्ट्रीय लिखा है यहाँ पर, यानी कि नेशनल लेवल की बात हो रही है, यानी कि काम के बदले अनाज कार्यक्रम जो ये योजना है वो किसके द्वारा चालू करी गई, केंद्र सरकार के द्वारा चालू करी गई। और जो योजना केंद्र सरकार के द्वारा चालू करी जाती है वो पूरे देश के लिए चालू करी जाती है, पूरे देश में लागू होती है वो, ठीक है। अगर यहाँ पर राज्य स्तरीय लिखा होता तो वो किसी पर्टिकुलर राज्य के लिए ही करी गई होती, राष्ट्रीय लिखा है तो पूरे देश के लिए है। तो यह भारत सरकार के द्वारा, और कब, किसके द्वारा, भारत सरकार के द्वारा 2004 में देश के सबसे पिछड़े 150 जिलों में लागू की गई थी। और यह कार्यक्रम उन सभी ग्रामीणों के लिए है।
ठीक है, जिन्हें मजदूरी पर रोजगार की आवश्यकता है, जिनको रोज मजदूरी नहीं मिलती, रोज करने को काम नहीं मिलता है। अब रोज करने को काम ही नहीं मिलेगा और जिस दिन मिलेगा भी तो कितने से पैसे मिलते हैं दिहाड़ी मजदूरी में, तो वो व्यक्ति खाएंगे क्या, कैसे अपना जीवन जिएंगे? तो उनके लिए ये योजना चालू करी गई है। और जो अकुशल शारीरिक काम करने को इच्छुक हैं, जो व्यक्ति वैसे अकुशल है, यानी कि जिनके पास कोई ऐसी क्वालिटी नहीं है, कोई ऐसी योग्यता नहीं है, विशेष क्वालिफिकेशन नहीं है जिसके दम पर वो रोजगार को प्राप्त कर पाए, लेकिन वो शारीरिक श्रम तो कर सकते हैं, उनके लिए ये योजना प्रारंभ करी गई है। तो इसका कार्यान्वयन यानी कि इसका इम्प्लीमेंटेशन कैसे होता है, इसका कार्यान्वयन शत प्रतिशत केंद्रीय वित्त पोषित कार्यक्रम के रूप में किया गया है। यानी कि इस योजना के लिए पैसा कौन देता है, केंद्र सरकार देती है। और इस मद में भारत के केंद्रीय सरकार के द्वारा निःशुल्क खाद्यान्न उपलब्ध कराया जाता है। योजना का नाम क्या है, राष्ट्रीय काम के बदले अनाज कार्यक्रम। आप काम करो, आ, हम आपको खाद्यान्न यानी कि अनाज देंगे, खाने को देंगे। सिंपल सी बात है, क्लियर। अब दूसरी क्या है, दूसरी है राज्य रोजगार गारंटी कोष। ठीक, क्या है इसमें, इस कार्यक्रम के अंतर्गत अगर आवेदक को, जिसने अप्लाई किया है, किसके लिए, मनरेगा योजना का नाम आपने सुना होगा, कई बार मैंने बताया है, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार कार्यक्रम, ये आपने सुना है, ठीक है। तो इस कार्यक्रम के अंतर्गत अगर आवेदक को 15 दिनों के अंदर रोजगार उपलब्ध नहीं कराया गया तो वह बेरोजगारी भत्ते का हकदार होगा, उसको बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा। ऑलराइट, क्लियर है? क्योंकि मनरेगा में कितने दिन का रोजगार देना आवश्यक है, 365 में से सरकार को 100 दिन का रोजगार देना आवश्यक है जिसने अप्लाई किया है। और अगर सरकार रोजगार नहीं दे पाती है 15 दिन के अंदर तो सरकार उसको क्या देगी, बेरोजगारी भत्ता देगी। क्लियर। अब तीसरी योजना क्या है, न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम। अब न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम में हम क्या जानेंगे, तो देख लेते हैं। इस कार्यक्रम को सबसे पहले पांचवी पंचवर्षीय योजना, कब, पांचवी पंचवर्षीय योजना में सन 1974 से उन्नीस सौ उन्यासी में देश से गरीबी निवारण हेतु लागू किया गया। ठीक, तो सबसे पहली बात तो आती है कि क्यों गरीबी को दूर करना इसलिए लागू करी गई। कब, 1974 से उन्नीस सौ उन्यासी के दौरान यह योजना चली थी और तब थी पांचवी पंचवर्षीय योजना। ठीक है, और इसका उद्देश्य क्या था भाई, देखो पांचवी पंचवर्षीय योजना हो या कोई भी 5 ईयर प्लान हो, हर एक के टाइम पीरियड के अकॉर्डिंग उसका एक लक्ष्य होता था कि इतने समय में हमें इस लक्ष्य को प्राप्त करना है, ये काम करना ही है। ठीक है, तो उद्देश्य क्या था कि देश की जो भी गरीब जनता है उसको कम से कम न्यूनतम जरूरतों जैसे पेयजल, शिक्षा, स्वास्थ्य सुविधाओं इत्यादि की पूर्ति कराना था। अब न्यूनतम आवश्यकताएं, किसी भी व्यक्ति की न्यूनतम आवश्यकताएं कौन-कौन सी हो सकती हैं, जैसे कि पेयजल, पीने का पानी, शिक्षा, स्वास्थ्य सुविधाएं, ये सब होती हैं, ठीक है। फिर अगला काम क्या था, समेकित ग्रामीण विकास कार्यक्रम चालू किया गया, ठीक। तो गरीबी निवारण के लिए समन्वित ग्रामीण विकास कार्यक्रम 1980 से देश के सभी प्रखंडों में लागू किया गया। और ये क्या है, ये एक स्वरोजगार कार्यक्रम है जिसमें गांवों के गरीबों को उत्पादक परिसंपत्ति यानी कि प्रोडक्टिव असेट देकर, ठीक है, क्या किया जाता है, उनकी आय में वृद्धि की कोशिश करी जाती है। गरीबों को क्या किया जाता है, ऐसे असेट दिए जाते हैं, ऐसी परिसंपत्ति दी जाती है जिससे वे अपना दूसरा काम कर सकें, उस चीज का उपयोग करके, उस असेट का उपयोग करके कोई काम कर सकें। समझ में आ रही है बात? अब वो काम करेंगे तो उनको पैसा मिलेगा और गरीबी दूर होगी, ठीक है, ताकि वे ज्यादा आय प्राप्त कर सकें और गरीबी रेखा को क्रॉस कर सकें, यानी कि उसके ऊपर जा सकें। क्लियर? अब क्या है, हाँ, पांचवी है स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना। स्वरोजगार यानी कि खुद का रोजगार कैसे मिलेगा, देखते हैं। तो सबसे पहली बात ये आती है कि ये योजना स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना किसके द्वारा चालू करी गई थी? ये केंद्र सरकार द्वारा चालू करी गई थी, जिसमें, जिसे नौवीं पंचवर्षीय योजना में भी ग्रामीण क्षेत्रों में जो गरीबी रेखा के नीचे रहने वाले परिवार हैं, कहाँ? ग्रामीण क्षेत्रों में जो गरीबी रेखा के नीचे रहने वाले परिवार हैं, उन परिवारों के लिए इस कार्यक्रम को एक महत्वपूर्ण स्वरोजगार कार्यक्रम के रूप में चालू करा गया था। ठीक है, कि लोगों को हम ऐसी ट्रेनिंग देंगे जिसके जरिए आगे जाके लोग अपना खुद का काम कर सकेंगे, खुद का एक व्यवसाय खोल सकेंगे जिससे उन्हें इनकम होगी। फिर अगली क्या है? अगली है जवाहर रोजगार योजना। ठीक है, देखें तो यह एक मजदूरी आधारित रोजगार कार्यक्रम है। इस कार्यक्रम को अप्रैल उन्नीस सौ नवासी में प्रारंभ किया गया था। कब चालू किया गया? अप्रैल उन्नीस सौ नवासी में इसे चालू किया गया। ये हो गई आपकी जवाहर रोजगार योजना। अब है प्रधानमंत्री रोजगार योजना। प्रधानमंत्री रोजगार योजना में क्या किया गया? तो सबसे पहली बात है कि उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे के दौरान चालू करी गई। उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे में यह योजना शहरी क्षेत्र के जो बेकार शिक्षित युवक हैं, बेकार यानी कि बेरोजगार, यहां पर बेकार शब्द से क्या मतलब है? बेरोजगार। ठीक है, तो यह योजना शहरी क्षेत्र में बेरोजगार शिक्षित युवा जो शिक्षित हैं लेकिन उनके पास स्वयं का रोजगार नहीं है, उनको खुद का रोजगार मुहैया कराने के लिए, खुद का रोजगार उपलब्ध कराने के लिए प्रधानमंत्री रोजगार योजना उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे में चालू करी गई थी। और इतने स्टार मैं यहाँ पर इसलिए बना रही हूँ क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट योजना है। ठीक है, ये अक्सर आपसे परीक्षा में पूछी जाती है। फिर फिर क्या है, प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना PMGY। इसमें क्या होगा, इस योजना को 2000-2001 में ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों के जीवन में गुणवत्ता के सुधार के लिए, जैसे कि स्वास्थ्य, प्राथमिक शिक्षा, पेयजल, आवास तथा ग्रामीण सड़कों में सुधार के उद्देश्य से रखा गया है। अब ग्रामों का उदय करना है, यानी कि ग्रामों का विकास करना है, तो गांव में बेसिक सुविधाएं तो उपलब्ध करानी होंगी। कौन-कौन सी हो सकती हैं, जैसे स्वास्थ्य, प्राथमिक शिक्षा, पेयजल, आवास तथा ग्रामीण सड़कों में सुधार के उद्देश्य से रखा गया है। ऑलराइट, फिर नौवीं योजना कौन सी है, नौवां सरकारी प्रयास कौन सा है, स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना, शहरों में रोजगार उपलब्ध कराना। यानी कि अब कब चालू किया गया ये देख लेते हैं। दिसंबर उन्नीस सौ संतानवे में चालू किया गया, यानी दिसंबर 1997 से इस योजना को स्टार्ट किया गया है। और ये योजना नाम ही है स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना। ठीक, तो यह योजना शहरी क्षेत्र में गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाले शिक्षित बेरोजगार तथा कम रोजगाररत लोगों को रोजगार प्रदान करने के लिए प्रारंभ करी गई थी। ठीक है, फिर, फिर क्या है, गैर सरकारी प्रयास। ठीक, तो गरीबी के निदान के रूप में, यानी कि गरीबी को दूर किया जाए, निदान करना यानी कि उस समस्या से निपटना, उस समस्या को खत्म करना। तो गरीबी के निदान के रूप में कुछ गैर सरकारी प्रयास भी किए जा रहे हैं। कौन-कौन से हैं वो प्रयास? तो सबसे पहला तो है स्वरोजगार, यानी कि खुद का एक रोजगार हो। कैसे होगा? तो सरकारी प्रयास के अतिरिक्त गैर सरकारी प्रयास भी गरीबी को दूर करने के लिए गांवों तथा शहरों के स्तर पर काफी कारगर सिद्ध हुए हैं। हर एक स्तर पर, चाहे ग्रामीण क्षेत्र हो चाहे शहरी क्षेत्र हो। तो इसके लिए क्या किया है, गरीब व्यक्ति सरकारी स्तर पर प्रशिक्षण प्राप्त कर बैंक की सहायता से खुद रोजगार करना प्रारंभ करते हैं। सरकार का सहयोग रहेगा, लेकिन गैर सरकारी क्यों की कहा गया है? क्योंकि काम सरकारी नहीं होगा, काम आपका खुद का होगा, सरकार आपको सहयोग देगी, हेल्प करेगी। कैसे? सरकार आपको ट्रेनिंग देगी, प्रशिक्षण देगी किसी काम को करने के लिए। फिर सरकार आपको बैंक से सहायता उपलब्ध करवाएगी, जैसे कि लोन उपलब्ध करवाएगी। अगर आपको कोई काम करना है, आपके पास पैसे नहीं है तो आपको लोन दिया जाएगा। ठीक है, तो व्यक्ति क्या कर पाएगा, उसने काम सीख लिया है, एक बात, ठीक है, और उसको बैंक से पैसा भी मिल गया। अब आप जो है उस काम को उस बैंक द्वारा दिए गए लोन से शुरू कर सकते हैं। ऑलराइट, तो ये बात हो गई आपके स्वयं के रोजगार की, स्वरोजगार की। फिर है सामूहिक खेती। <clears throat> ये कैसे हो सकता है, इसके द्वारा रोजगार कैसे दिया जा सकता है?
देखें तो कृषि में छोटे छोटे कठिनाइयों को आसानी से दूर करने के लिए सामूहिक प्रयास किया जाने लगा। तो छोटी छोटी कठिनाइयां हैं, लोगों ने सोचा कि साथ में मिलके काम करेंगे तो छोटी छोटी कठिनाइयों को दूर करेंगे। छोटी छोटी कठिनाइयां दूर होंगी, समस्याएं दूर होंगी तो ज़्यादा अच्छे से उत्पादन होगा। तो भारतीय कृषि में कुछ विसंगतियां हैं, जैसे कि खेतों का विखंडन। खेतों का विखंडन जैसे कि परिवार में चार व्यक्ति हैं या चार किसी पिताजी के, कि चार बच्चे हैं तो उन चार में संपत्ति का बंटवारा कर दिया, यानी कि खेतों का बंटवारा कर दिया। अब जो खेत इतना बड़ा था उसको छोटे छोटे खंड में बांट दिया, तो उसमें अब अगर छोटा सा हिस्सा है तो छोटे हिस्से में कम पैदावार होगी। तो ये क्या है, खेतों का विखंडन। खेतों पर मेड़ों का होना, सिंचाई के साधन का अभाव होना, सिंचाई के साधन की कमी होना, फसलों की सुरक्षा का अभाव, फसलों की सुरक्षा नहीं हो रही है, ठीक है। यहाँ पर आप कर सकते हैं फसलों सॉरी खेतों पर मेड़ों का ना होना। अगर खेत पर मेड़ नहीं लगी है तो भाई खेत के लिए जो है खेत सुरक्षित नहीं है, ठीक। तो ये सब चीजें हैं नहीं, तो इन सब को करने, इन सब जो विसंगतियां हैं, ये जो कमियां हैं या खामियां हैं, इनको दूर करने के लिए क्या करना होगा, सामूहिक खेती का उद्गम हुआ, लोगों ने साथ मिलकर खेती करी, उपज प्राप्त ज्यादा हुई, उससे रोज मतलब इनकम प्राप्त होगी, इनकम ज्यादा प्राप्त होगी यानी गरीबी दूर होगी। फिर अगला काम किया गया सामुदायिक विकास कार्यक्रम, ठीक। क्या किया गया इसके अंतर्गत? इसके अंतर्गत विकास के कार्यक्रम को लोग एक साथ मिलकर करते हैं, सब साथ में मिलकर काम करते हैं और उससे प्राप्त मजदूरी व लाभ को बराबर बराबर आपस में बांट लेते हैं। जो मजदूरी मिलेगी, जो लाभ मिलेगा, उसको आपस में बराबर बांट लिया। और नतीजा क्या होता है? नतीजा यह होता है कि प्रत्येक वांछित व गरीब लोगों को काम करने का एक साथ मौका मिलता है और इस प्रयास से इस समूह में लगे लोगों की गरीबी आय बढ़ने के कारण दूर हो जाती है। क्या है सामुदायिक विकास कार्यक्रम? देखते हैं एक बार फिर से। इसके अंतर्गत विकास के कार्यक्रम को लोग एक साथ मिलके करते हैं और उससे प्राप्त जो मजदूरी होती है, जो प्रॉफिट होता है, उसको बराबर बराबर बांट लेते हैं, यानी कि जिसने जितना काम किया उस हिसाब से बांट लिया। और नतीजा क्या होगा कि प्रत्येक वांछित व गरीब लोगों को काम करने का एक साथ मौका मिलता है, जिन्हें काम की जरूरत है, जो काम करना चाहते हैं, जो गरीब हैं, उनको एक साथ काम करने का मौका मिला। और इस प्रयास से इस समूह में लगे सारे लोगों की, यानी कि जितने व्यक्ति उस समूह में काम कर रहे हैं, सबकी गरीबी दूर होने लगती है, क्योंकि आय बढ़ती जाती है। क्लियर है? ये तीनों बातें आपको समझ में आई? चला जाए फिर आगे। चलिए तो देख लेते हैं अब आगे की बात। हाँ जी, चौथा गैर सरकारी प्रयास क्या है? स्वयं सहायता समूह, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। स्वयं सहायता समूह यानी कि सेल्फ हेल्प ग्रुप, इसे क्या कहा जाता है? सेल्फ हेल्प ग्रुप यानी कि एस एच जी। ऑलराइट, तो इस कार्यक्रम के अंतर्गत ग्रामीण महिला और ग्रामीण पुरुष, महिला पुरुष दोनों शामिल होते हैं, पहली बात तो ये है। और ग्रामीण स्तर पर ये काम किया जाता है, तो ग्रामीण महिला एवं ग्रामीण पुरुष को गांव के स्तर पर ही जो काम मिलता है उसे बिना प्रशिक्षण के ही करते हैं, कोई ट्रेनिंग नहीं दी जाती, ठीक है। अपना ये एक क्या करते हैं, स्वयं सहायता समूह, समूह यानी कि ग्रुप, ग्रुप बनाते हैं, 15 से 20 लोग उसमें शामिल होते हैं, एक काम तय करते हैं कि हमें ये काम करना है और उस काम से जो भी प्रॉफिट होता है तो हर व्यक्ति में बराबर बराबर बांट दिया जाता है, यानी कि सभी व्यक्ति साथ मिलकर काम करेंगे और स्वयं की सहायता करेंगे, खुद की हेल्प करेंगे। क्लियर? तो इसके अंतर्गत पुरुष एवं महिला जो एक साथ काम करने के लिए इच्छुक होते हैं, जो एक साथ काम करना चाहते हैं, उन्हें बैंक के द्वारा समूह में कर्ज देकर काम करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। ठीक है, इसके अंतर्गत क्या होता है, पुरुष एवं महिला जो एक साथ काम करने के इच्छुक हैं, एक साथ काम करना चाहते हैं, उन्हें बैंक के द्वारा समूह में कर्ज देकर काम करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। बैंक इनको पैसा उधार देती है, भाई पैसा तो चाहिए कुछ भी काम करने के लिए, पैसा नहीं है इसलिए तो लोग गरीब हैं, तो बैंक जो है इनको लोन देती है और बहुत ही सस्ते रेट पर देती है, यानी कि कम ब्याज दर पर देती है। तो व्यक्ति जो है इस समूह के लोग बैंक से पैसा उधार लेके काम करते हैं और एक समूह में कितने लोग होते हैं, 15 से 20 लोग ही होते हैं एवं महिला तथा पुरुष का अलग-अलग समूह बनाया जाता है इसमें। ठीक है, तो समूह में एक सचिव तथा एक अध्यक्ष भी होते हैं, सेक्रेटरी भी होता है और एक हेड भी होगा, अध्यक्ष भी होगा, और समूह के सभी सदस्यों का बैंक में खाता भी होता है। ठीक है, क्लियर है बात। अब जिस व्यक्ति को जिस समय जैसे पैसे की जरूरत पड़ी तो पूरा ग्रुप उसकी हेल्प भी करता है और इस समूह में काम करने वाला हर एक व्यक्ति जो प्रॉफिट कमाता है उसकी बचत करता है और उस बचत को अपने बैंक खाते में जमा भी करता है। तो इस तरीके से क्या होगा, आपको <coughs> रोजगार भी मिलेगा और आपको बचत भी मिलेगी, उस समूह में काम कर रहे हो उस समूह के लोगों का आपको सहयोग भी मिलेगा। ऑल राइट, फिर कर्ज वापसी की जवाबदेही। अब भाई कर्ज आपने बैंक से लिया है तो लौटाना भी पड़ेगा, लोन लौटाना पड़ेगा, तो वो जिम्मेदारी किसकी होगी, वो जवाबदेही समूह के सभी सदस्यों को बराबरी की होती है। कर्ज वापसी की जवाबदेही जो है सभी बराबरी से रखेंगे अपने पास, कि सबके पास वो रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी कि हमें कर्ज लौटाना है। किसी एक व्यक्ति पर बात नहीं आएगी कि अध्यक्ष पर बात आएगी कि सचिव पर बात आएगी। ऑलराइट, और समूह में जो भी आमदनी होती है उसे आपस में बराबर बराबर बांट दिया जाता है। क्लियर है?
तो इस प्रकार जो अप्रशिक्षित बेरोजगार व्यक्ति है जिनको ट्रेनिंग भी नहीं दी गई, एक तरफ तो हम ट्रेनिंग देके भी काम करवा रहे थे, उनको खुद का रोजगार खुलवा रहे थे, यानी कि सरकारी काम कर रही थी, लेकिन यहाँ पर ट्रेनिंग नहीं दी जा रही, व्यक्ति व्यक्ति प्रशिक्षित भी नहीं है, बेरोजगार भी है, वो व्यक्ति भी इससे लाभान्वित हो रहे हैं, उनको भी काम मिल रहा है और वो अपनी गरीबी को दूर करने में सफल होते हैं। इस तरीके से बात होती है स्वयं सहायता समूह की, जो एक गैर सरकारी प्रयास है गरीबी को दूर करने में। अब बताओ भाई साहब, कोई सवाल है, कोई डाउट है, कोई समस्या है तो जल्दी से कमेंट करके बताइए, आपके हर एक सवाल का जवाब कमेंट में दिया जाएगा। ऑल राइट, और अगर ऑल क्लियर है तो आपको ऑल क्लियर भी लिख देना है कि हाँ भाई सब कुछ क्लियर है। और इसी के साथ आज का ये सेशन खत्म होता है, जिसमें हमने क्या जाना, गरीबी को दूर करने के प्रयासों के बारे में जाना कि गरीबी को कैसे दूर किया जा सकता है। चलिए तो चलते हैं और जल्दी ही मिलते हैं अगले सेशन में। तो फटाफट से नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जैसे ही Next Video आता है आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उसे तुरंत ज्वाइन कर पाएँ। तो अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन को ज्वाइन करना चाहते हैं, सारी चीज़ें उपलब्ध है मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं, ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं तो उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप सारी चीज़ें प्राप्त कर सकते हैं, सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेस हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में उपलब्ध हैं। cbse बोर्ड के साथ साथ Delhi board, bihar board, UP board, mp board, Rajasthan board के सिलेबस को कवर कराया जाता है। काफ़ी सारे स्पेशल कोर्सेस हैं, वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश, और इतने सारे कोर्सेस आपको एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराए जाते हैं। यानी कि मैग्नेट ब्रेन्स के हिंदी मीडियम, हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों चैनल से पढ़ने के लिए आपको किसी भी तरीके की कोई फीस देने की ज़रूरत नहीं है, किसी भी तरीके का कोई पेड सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर है सब कुछ फ्री फ्री फ्री। और मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें यहाँ भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.